आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। एक बड़े कथित घोटाले में तेजस्वी यादव के खिलाफ में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की ओर से समन जारी किया गया था। केजरीवाल की तरह ही तेजस्वी यादव भी बिल में छिपना दरअसल उन्होंने मुनासिब समझा, क्योंकि जैसे अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी तय है, ठीक उसी तरह तेजस्वी यादव को भी कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता है ईडी के द्वारा। क्या है पूरा मामला, क्यों ईडी ने समन भेजा था, हम इसके बारे में विस्तार से जानेंगे और इसके अलावा नीतीश कुमार के दोगलापन का भी हम जिक्र करेंगे कि कैसे भ्रष्टाचार पर उन्होंने चुप्पी साध रखी है। पहले कुछ और कहा करते थे नीतीश बाबू और अब सुर बिल्कुल बदले हुए हैं। दरअसल सुर बदले नहीं बल्कि पूरी तरीके से दबे हुए हैं। इन दोनों ही मामलों का हम इस रिपोर्ट में विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को ईडी ने पूछताछ के लिए समन जारी किया था, लेकिन अब सामने आया है कि तेजस्वी यादव इस पूछताछ में शामिल नहीं होंगे। आरजेडी के सूत्रों ने इसकी जानकारी दी है। 5 जनवरी को ईडी ने लैंड फॉर जॉब मामले में तेजस्वी यादव को पूछताछ के लिए बुलाया था। पिछली बार भी अब ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था तो वो वहां पर नहीं पहुंचे थे। सामने आया है कि राज्य सरकार के कार्यक्रमों में व्यस्तता के कारण तेजस्वी यादव इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सामने पेश नहीं होंगे, यानी कि गिरफ्तारी से बचने का बहाना। वो 6 जनवरी को पटना में खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र देने के कार्यक्रम में नीतीश कुमार के साथ में मौजूद रहेंगे, ऐसा हवाला दिया है। आपको बता दें कि इसके पहले दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल, झारखंड सीएम हेमंत सोरेन भी ईडी के बुलावे पर पूछताछ के लिए पेश नहीं हुए, तो इन तीनों ही मुख्यमंत्रियों पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। लैंड फॉर जॉब स्कैम का यह केस 14 साल पुराना है। उस वक्त लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री हुआ करते थे। दावा है कि लालू यादव ने रेल मंत्री रहते हुए रेलवे में लोगों को नौकरी देने के बदले उनकी जमीन लिखवा ली थी। आपको बता दें कि लालू यादव 2004 से 2009 तक रेल मंत्री रहे थे। सीबीआई ने इस मामले में 18 मई को केस दर्ज किया था। सीबीआई के मुताबिक लोगों को पहले रेलवे में ग्रुप डी के पदों पर सब्स्टिट्यूट के तौर पर भर्ती किया गया और जब उनके परिवार ने जमीन का सौदा कर लिया तो उन्हें रेगुलर करके दरअसल सरकारी नौकरी दे दी गई। लैंड फॉर जॉब स्कैम में अप्रैल में भी उनसे तकरीबन 8 घंटे की पूछताछ हुई थी। यह मामला यूपीए वन सरकार के समय का है। तब भारतीय रेलवे में ग्रुप डी के पदों पर कई लोगों को नौकरी दी गई थी। आरोप लगे हैं कि बदले में कई लोगों ने अपनी जमीन तत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव के परिवार के सदस्यों और एक संबंधित कंपनी को ट्रांसफर कर दी थी। वैसे विपक्ष में तेजस्वी अकेले नहीं है जो ईडी के समन पर नहीं जा रहे हैं। इससे पहले झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी ईडी के सामने पेश नहीं हुए। हालांकि तेजस्वी यादव के केस में लोगों को नीतीश कुमार की एक और बात जरूर याद आ गई, जिसका मैं, जिसे मैं दोगलेपन का दरअसल नाम दे रहा था, जो उन्होंने नसीहत के तौर पर कुछ साल पहले कही थी। बात 2017 की है। होटल के बदले जमीन घोटाला काफी चर्चा में था। सीबीआई ने लालू प्रसाद यादव को 25 सितंबर और तेजस्वी यादव को 26 सितंबर को बुलाया था। आईआरसीटीसी के दो घोटालों की देखभाल की जिम्मेदारी निजी फर्म को दिए जाने के एक मामले में कथित अनियमितताओं का मामला था। हालांकि दोनों नेता पेश नहीं हुए थे। तब तेजस्वी यादव ने पहले से तय राजनीतिक कार्यक्रमों का हवाला दिया था। उस समय तेजस्वी का नाम होटल घोटालों में आरोपी के तौर पर सामने आने पर नीतीश कुमार ने आरजेडी से नाता तोड़ लिया था और लालू प्रसाद यादव को ठेंगा दिखा दिया था। वो फिर से भाजपा में चले गए थे और महागठबंधन सरकार गिर गई थी। बिहार में एनडीए की सरकार बनी थी। मौजूदा सियासी पिक्चर में नजारा बदल चुका है। कुछ महीने पहले जब तेजस्वी यादव को सीबीआई ने समन किया था तो नीतीश ने झट से इसे राजनीति से प्रेरित बता दिया था, क्योंकि अब राजनीति के हिसाब से यह समन नीतीश बाबू को सूट कर रहा है। तब नीतीश ने कहा था कि वो एजेंसी पिछले पांच साल से क्या कर रहे थे। हालांकि 2017 में नीतीश कुमार बिल्कुल भी अलग नजर आते थे। तब वो चाहते थे कि भ्रष्टाचार के आरोप पर उनके सहयोगी नेता यानी कि तेजस्वी यादव अपना पक्ष स्पष्ट रूप से रखें। वो अपनी इमेज को लेकर के काफी सजग थे। तब नीतीश कुमार कहा करते थे कि उन्हें आरजेडी नेता तेजस्वी यादव को जाना चाहिए और अपनी बात रखनी चाहिए ईडी और सीबीआई के समक्ष। बाद में पता चला कि नीतीश कुमार ने नैतिकता के आधार पर तेजस्वी यादव से इस्तीफा देने के लिए भी कहा, जब तक उन पर लगा दाग धुल नहीं जाता। हालांकि आरजेडी तैयार नहीं हुई। नीतीश सरकार में भारी उथल-पुथल और तनाव देखा जा रहा था। अचानक से नीतीश कुमार ने एक दिन खुद ही मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और उधर पूर्व सहयोगी भाजपा बिना शर्त समर्थन लेकर के आ गई और 24 घंटे के भीतर ही बिहार में बीजेपी के साथ नई सरकार बना ली गई। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या नीतीश इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के समन पर भी कहेंगे कि तेजस्वी यादव को जाकर के अपनी बात स्पष्ट तरीके से रखनी चाहिए। वैसे कुछ घंटे पहले ही नीतीश से मिलने के लिए तेजस्वी यादव पहुंचे थे, तो यह पता नहीं कि सीएम ने अपने डिप्टी सीएम से समन पर कुछ कहा या फिर नहीं। सात साल पुरानी बातें वो भूल गए, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो कुल मिलाकर के जो नीतीश कुमार भ्रष्टाचार के मामलों पर लंबी लंबी डींगे हांका करते थे, जैसा कि मैंने आपको एक वाक्य बताया कि तब भी बिहार में जेडीयू और आरजेडी का गठबंधन हुआ करता था। उस समय जब तेजस्वी यादव के खिलाफ में, लालू प्रसाद यादव के खिलाफ में कार्रवाई की गई, तो सीधे तौर पर नीतीश कुमार ने अपनी छवि को धूमिल होने से बचाने के लिए साफ तौर पर कह दिया कि तेजस्वी यादव आपको इस्तीफा देना होगा, जब तक कि आप पर लगे हुए दाग धुल नहीं जाते हैं, जब तक कि ईडी, सीबीआई या फिर कोर्ट की तरफ से आपको क्लीन चिट नहीं मिल जाती है, आपको दरअसल मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री रहने का कोई भी अधिकार नहीं है। तो उस समय नीतीश कुमार ये मन बना चुके थे कि महागठबंधन से उन्हें अलग होना है, एनडीए में शामिल होना है, बिहार में भारतीय जनता पार्टी के साथ में मिलकर के सरकार बनानी है, इसलिए इस तरीके की जाहिर तौर पर नौटंकी की गई होगी। लेकिन अब जो भी समन भेजे जा रहे हैं वो नीतीश कुमार को पॉलिटिकली मोटिवेटेड लग रहे हैं, यानी कि सीधे तौर पर अपने राजनीतिक फायदे के लिए, अपनी राजनीतिक हवा के मुताबिक अब दोगलापंती करते हुए दिखाई दे रहे हैं नीतीश बाबू। वैसे तो उन्हें सुशासन बाबू कहा जाता है, अभी उनके जो सुर हैं वो बदले बदले नहीं बल्कि पूरी तरीके से दबे हुए प्रतीत हो रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल के खिलाफ में, हेमंत सोरेन के खिलाफ में, तेजस्वी यादव के खिलाफ में ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है भ्रष्टाचार के मामले में, उस पर नीतीश कुमार की चुप्पी साफ तौर पर उनकी राजनीतिक मजबूरियों को भी बयां कर रही है, इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता है। और जो ये इंडिया गठबंधन है ये पहले से ही अधर में लटका हुआ है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी सुनिश्चित है, हेमंत सोरेन के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और इधर तेजस्वी यादव की भी गिरफ्तारी की दरअसल चर्चाएं राजनीतिक गलियारों में तेज हो चुकी हैं। तो ऐसे में इंडिया गठबंधन के एकता, एकजुटता पर भी सवालिया निशान खड़ा हो रहा है। बहरहाल इस मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।